भोला भोला आप सवाल पूछना चाहते
अनुराग जी, मंच तो पॉलिटिकल है, लेकिन मैं खेल पत्रकार हूं, तो मेरा आपसे सवाल cricket से जुड़ा रहेगा, क्योंकि आप बीसीसीआई में प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। 2024 में देश में चुनाव है और 2025 में आईसीसी Champions Trophy होनी है Pakistan में। इंडियन टीम पिछले 15-16 सालों से Pakistan कभी नहीं गई है, तो बीइंग अ sports minister, Bharat सरकार में मंत्री, उसके ऊपर आपका क्या स्टैंड है कि क्या हमें इंडियन टीम 2025 में Pakistan में Champions Trophy खेलती हुई नजर आएगी कि नहीं?
देखिए, बीसीसीआई को तय करना है, लेकिन जब मैं बीसीसीआई का अध्यक्ष था तब मैंने एक ही बात कही थी कि दो चीज़ें एक साथ नहीं चल सकती, कि आप भारत में आतंकवाद भी फैलाओगे, गोलीबारी करोगे, बम धमाके करने का प्रयास करोगे और आप cricket मैच खेलने की बात भी करोगे, ये दोनों चीज़ें साथ नहीं चल सकती। पहले गोली बारूद बंद करो, बम धमाके बंद करो, आतंकवाद को बंद करो। जिस दिन Pakistan आतंकवादी मंसूबों को छोड़ देगा उस दिन खेल का मैदान सज जाएगा। लेकिन जब तक आतंकवादी साजिशों को वो सोचता रहेगा तब तक भारत के साथ Pakistan में cricket भारत की टीम नहीं जानी चाहिए। मेरा व्यक्तिगत सोचना है।
सेकंड।
मैंने तब भी ये कहा था और उसके बाद बीसीसीआई का भी सेम वही अब तक वो चला है। मैं इतना ही कहूंगा।
ओके अनुराग जी, बस एक, क्योंकि आप इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग इंफॉर्मेशन
लेकिन जनता को भी देख लेते हैं भाई, क्या Pakistan वहां से आतंकवाद यहां पर भेजे, क्या हमारी टीम वहां जानी चाहिए?
आप इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं, देश में मीडिया की हालत पर बहुत बहस छिड़ी है, मैं आपका टेक चाहता हूं। कुछ लोग कहते हैं पूरा मीडिया एक तरफ हो गया है, गोदी मीडिया भी कहा जाता है, आपका इस पर क्या कहना है? इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर के नाते देश में मीडिया कैसा काम कर रहा है?
जहां तक मैं देखता हूं, अभिव्यक्ति की आजादी और फ्रीडम ऑफ प्रेस की जब मैं बात करता हूं तो इससे बड़ा उदाहरण देश में आपके सामने क्या होगा। ये कोई रिकॉर्डेड कार्यक्रम नहीं, लाइव है और जनता के बीच में है। एक बहुत सीनियर देश की, अ, मैनेजिंग एडिटर जो हमारे News 24 की अनुराधा प्रसाद जी और आपके बाकी टीम खुले तौर पे मुझसे प्रश्न पूछ रही हैं और मैंने शायद कोई ऐसा सवाल नहीं होगा जिसको मैंने कहा मैं जवाब नहीं दूंगा। आपने जो सवाल पूछा उसका मैंने हर एक का उत्तर दिया। हालांकि मोदी सरकार की उपलब्धियों की तुलना आपने मुझे करने का अवसर नहीं दिया, वो, वो, वो मैं मन में लेके जा सकता हूं कि चलिए मुझे आपने मंच नहीं दिया, लेकिन मैंने आपको एक हर सवाल को, इससे पता चलता है कि लोकतंत्र में मीडिया जो चौथे स्तंभ के रूप में कहा जाता है मोदी सरकार में और मजबूत हुआ है और हम आगे भी इसको और मजबूत ही करेंगे, इस बात का विश्वास दिलाएं।
अभी भी बाकी है। चलिए,
ऐसे हमको ऐसे जाने नहीं देना चाहिए इनको। ये मन में शायद अनुराग जी लेके जा रहे हैं कि इनको इनकी बात पूरी करने का मौका नहीं दिया गया।
अरे अभी भी बाकी है, 50% तो पूरी की पूरी इन्होंने अपनी।
पता ही वो क्यों, पता, क्यों शिकायत लेके जा रहे हैं फिर मन में कि हमें अपनी बात पूरी कहने का मौका नहीं देगा। ले लीजिए आप 2 मिनट अनुराग जी, क्योंकि News 24 सबसे निष्पक्ष है। आप ये मत यहां से लेकर जाइए कि हमें मौका नहीं मिला। आप वो जो अपनी बात पूरी कर रहे थे कर लीजिए, गिना दीजिए 14 के पहले और बात गिना दीजिए।
चलिए, 10 साल की उपलब्धियों को मात्र 2 मिनट मिले, लेकिन मैं न्याय करने का प्रयास करूंगा और मैंने कहूंगा कि देश जाने कि कैसे हम 2014 से पहले कहाँ थे, आज कहाँ हैं। 2014 से पहले भ्रष्टाचारी शासन था, आरोप थे, हमने 10 साल में ईमानदार सरकार दी। 2014 में चौहत्तर एयरपोर्ट थे, आज 150 एयरपोर्ट हैं। 14 में नौ छियानवे हज़ार किलोमीटर नेशनल हाईवे थे, आज डेढ़ लाख किलोमीटर नेशनल हाईवे। 2014 में तीन लाख बीस हज़ार किलोमीटर ग्रामीण सड़कें थी, हमने तीन लाख पचहत्तर हज़ार किलोमीटर नई सड़कें बनाई हैं। 2014 में जीरो वंदे भारत थी, आज इकतालीस वंदे भारत है। 2014 में इक्कीस हज़ार किलोमीटर इलेक्ट्रीफाइड रेलवे लाइन थी, आज इकतालीस हज़ार किलोमीटर इलेक्ट्रीफाइड रेलवे लाइन है। 2014 में तीन सौ चौरासी मेडिकल कॉलेज थे, आज 706 मेडिकल कॉलेज हैं। 2014 में इक्यावन हज़ार एमबीबीएस की सीटें थी, आज एक लाख एक हज़ार है। उस समय पोस्ट ग्रेजुएशन की सीटें इकतीस हज़ार थी, आज पैंसठ हज़ार है। उस समय 480 यूनिवर्सिटी थी, आज 1100 यूनिवर्सिटीज हैं। उस समय 16 आईआईएम थे, आज 23 हैं। 12 आईआईटी थे, आज 19 हैं। उस समय 7 एम्स थे, आज 22 एम्स हैं। उस समय जो हमारा मरीन एक्सपोर्ट था उससे 6 गुना ज़्यादा 36 बिलियन डॉलर हो गया। हमारा 350 बिलियन एक्सपोर्ट से आज सात सौ छियासठ बिलियन डॉलर एक्सपोर्ट हो गया। 300 बिलियन डॉलर हमारा फॉरेक्स रिजर्व था, आज सात आज साढ़े छह सौ बिलियन फॉरेक्स रिजर्व हो गया। उस समय हम 10वें नंबर की अर्थव्यवस्था थे, आज हम दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन गए। और मैं कहना चाहता हूं अनुराधा जी, उस समय हम गिने चुने मेडल जीते थे, आज 100 से ज्यादा मेडल हमने एशियन गेम्स में जीते हैं और 50% मेडल हमें महिलाओं ने जिताए हैं, भारत की बेटियों ने 50% मेडल जिताए। हम उस समय चंदा मामा की लोरियां सुनते थे, आज चंद्रयान मिशन की सफलता करते हैं। उस समय 500 स्टार्टअप से आज 1 लाख पार स्टार्टअप करते हैं। उस समय दुनिया में कहीं नहीं थे, आज थर्ड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम करते हैं। और आप तीसरी बार मोदी को प्रधानमंत्री बनाइए, अगले 3 साल में तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था भारत को हम बनाएंगे।
हो गया?
नहीं, थोड़ा और है अगर कहना।
और थोड़ा और है।
अरे बस करिए अब,
<laughs> हमारा हमारा लाइव का टाइम खत्म हो रहा है, तो anurag thakur जी आप इस
मैं
पर याद खूब किया है।
मंच पे
मैं ऑन ऑन अ लाइटर नोट एक बात कहूं आपको, जैसे दूसरे के साथ तीसरा टर्म देश मोदी को देने वाली है, वैसे ही हमने रूफटॉप सोलर योजना जो लाए 1 करोड़ घरों के लिए, उसमें भी 2 किलोवाट के साथ 1 किलोवाट और लेंगे तो आपको 300 यूनिट बिजली के मुफ्त मिलेंगे और 15,000 रुपया साल का भी कमाएंगे। तो आप भी मुझे 2 मिनट के साथ 1 मिनट और मुफ्त दे दीजिए तो काम चल जाए।
नहीं, ये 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 buy one get one free थोड़ी है।
लेकिन पर अनुराधा, अनुराधा जी, लेकिन anurag thakur की दाद देनी पड़ेगी, याद खूब किया है इन्होंने, पूरा याद किया है।
पूरा रटा हुआ है, पूरा रटा हुआ है, पहाड़े पढ़ते थे ना बचपन में।
कितने नेता प्रवक्ता, कितने bjp के ऐसा धारा प्रवाह पूरी देखिए दो मिनट में गिना पाए।
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक है, anurag thakur जी आए।
अभी तो मैंने गरीब, अभी तो मैंने गरीब कल्याण की योजना बतानी थी, लेकिन
अरे बाकी है।
लेकिन लेकिन उसमें इतने बता देता हूं कि पिछले 10 सालों में 25 करोड़ गरीबों को अति गरीबी रेखा से बाहर निकाल कर लाए।
नहीं,
अभी तो हमने 10 सालों में मजबूत भारत की, यानी कि नए भारत की मजबूत नींव रखी है, लेकिन इसमें मजबूत इमारत बनाएंगे, विकसित भारत बनाएंगे, इस बात का विश्वास दिलाता हूं।
चलिए anurag thakur जी आए और अपनी जो उनकी उन, उन, उनका जो, उनका जो आज की डेट में जो उन, उनकी कवायद है, which is as information and broadcasting minister, तो जोरदार अपने, अपने पार्टी की, अपने नेता की, अपने पूरे पहाड़ों समेत, मतलब पहाड़ा एक बटा एक, दो बटा ती-, चार, सब कुछ करके इन्होंने बोला। तो anurag thakur जी आप आए और आपने सर हर सवाल का कुछ अच्छे मन से, कुछ अमन से उनका जवाब दिया। Thank you so much for coming here.